नमस्कार मैं हूँ राजेश मेंतानी और आप देख रहे हैं शौर्ट कैप्सून आज हम एक ऐसे विशे पर बात करेंगे जो आपके जीवन को एक नए दिश्टिकोंट से देखने का तरीका सिखाएगा विशे संभावनाओं में सोचें निश्चेतिताओं में नहीं तो सबसे पहले देखें कि निश्चेतिताओं का भ्रह्म क्या होता है हमें से कई लोग जीवन में चीजों को लेकर कुछ निश्चित सोच रखते हैं हमें लगता है कि अगर एक बार हमने योजना बना ली तो सब कुछ उसी के अनुसार होगा लेकिन जीवन में कुछ भी 100% या शत प्रतिशत निश्चित नहीं होता हम जितना भी सोच लें योजनाय कभी पूरी तरह से हमारी सोच के अनुसार नहीं चलती जीवन का असली नियम है अनिश्चितता यह मान लेना कि सब कुछ निश्चित होगा हमें असफलता से डराता है और हम मौके लेने से कतराते हैं लेकिन अगर हम संभावनाओं में सोचें तो हम हर स्थिती को एक मौके के रूप में देख सकते हैं जहां जीतने या हारने के द इसका मतलब है कि हर निर्णे को इस रिष्टिकोंट से देखना कि इसके कितने अलग-अलग परिणाम हो सकते हैं और उन परिणामों के आधार पर अपनी योजना बनाना यदि आप सूचते हैं कि काम को करने का 70% या 70% चांस है कि यह सफल होगा तो आपका मन पहले से ही तैयार हो जाएगा कि 30% चांस है कि असफलता भी हो सकती है इस तरह आप दोनों ही परिष्टितियों के लिए तैयार रहेंगे संभावनाओं में सोचने से हमें असफलता का डर कम होता है और निर्णे लेने की शक्ति बढ़ती है निश्चितिता की जगे लचीला पल अपना है संभावनाओं में सोचना हमें एक लचीली विचारधार की Count लेắtा है यह हमें सिखाता है कि हम अपने निरणाओं में लचीले बने रहें और अपने विचारों को बदलने के लिए तयार रहें जब आप सोचते हैं कि सफलता के कई रास्ते हो सकते हैं तो आप किसी एक रास्ते में फसे नहीं रहेंगे, आप अपने आपको उस इस्तिती के अनुसार डालने में सक्षम होगे लक्ष निर्धारण में संभावनाओं की भूमिकार जब हम जीवन में बड़े लक्ष निर्धारित करते हैं तो उन्हें हासिल करने का कोई तरीका निश्चित नहीं होता कई बार हमारे दोरा ताय कि ये गए रास्ते काम नहीं करते तो संभावनाओं में सोचने से हम ये त्विकार कर पाते हैं कि असफलता भी इस यात्रा का हिस्सा है और ये हमें नए आफसर खोजने के लिए प्रेरित करती है संभावनाओं से सफलता का सफर जिन्दगी में जो लोग सफल होते हैं वो हमेशा अपने नड़ने संभावनाओं के आदार पर लेते हैं वे जानते हैं कि कोई भी नड़ने निश्चित नहीं होता लेकिन उन्हें सफलता पाने के लिए प्रियास करते रहना है यह हमें सिखाता है कि यदि आप जीवन में जोखिम लेने के लिए तयार हैं और संभावनाओं को समझते हैं तो आपको असफलताओं से घबराने की जरुवत नहीं है तो दोस्तों याद रखिए कि जीवन में कभी भी केवल निश्चितताओं पर भरुसा नहीं करना चाहिए सोचें कि कितनी संभावनाएं हो सकती हैं और हर सिती में सीखने और आगे बढ़ने का प्रियास करें जब आप संभावनाओं में सोचते हैं तो आप अपनी सोच को व्यापक बना लेते हैं और सफलता की संभावनाएं भी बढ़ धाती हैं इस सोच को अपने जीवन में अपनाएं और देखिए कैसे आपका दिश्टिकॉन बदलता है तो संभावनाओं में सोचें और हर अनिशित्ता को एक नए अवसर के रूप में देखे धन्यवाद आपके जीवन में बहुत सी संभावनाएं हैं उन्हें पहचानिये और उन्हें अपने पक्ष में इस्तिमाल करिए आज यहीं रुकेंगे बहुत जल्द एक नए वीडियो में एक नए विशेफर चर्चा के लिए मुपस्तित होंगे तब तक के लिए आप सर्मति चाहेंगे मेरे इस वीडियो को लाइक करना इसको अधिक से अधिक शेर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा नमस्कार